पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नीतीश कुमार को लेकर के चाहे जितनी भी बातें की जाएं, आपको बता दें कि नीतीश कुमार के अलावे महागठबंधन में कई ऐसे घटक दल हैं जो एक इंच भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं हैं। नीतीश तो अपनी सी, जीती हुई सीटों पर दावेदारी कर रहे हैं, लेकिन अन्य दल जीती हुई सीटें छोड़ दीजिए ना, जो कुछ भी नहीं उनके पास सीट है, उसके बावजूद भी नीतीश कुमार की ही सीट पर उनकी दावेदारी बढ़ती जा रही है। आपको बता दें कि Bihar महागठबंधन में अब पहले कांग्रेस, उसके बाद राष्ट्रीय जनता दल, अब लेफ्ट की पार्टियां भी अपना अपना हिस्सेदारी खोजने लगी हैं और यह हिस्सेदारी इतनी बड़ी है और उनका रुख इतना बड़ा है जिसे लेकर के ये लग रहा है कि आईएनडीआईए गठबंधन छोड़ना नीतीश कुमार की मजबूरी हो जाएगी। आपको बता दें, सीपीआई का ऐलान है कि कहीं ना कहीं जिस तरह की बातें सामने आई हैं उसे देख करके साफ लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी से लड़ाई में इंडिया गठ गठबंधन ने नीतीश कुमार को बाहर रखने का या अपने गठबंधन से बाहर करने का पूरा पूरा इंतजाम कर दिया है। आपको बता दें, 2024 के लोकसभा चुनाव में पार्टी जो सीपीआई है वो तीन सीटों पे अपने उम्मीदवार उतारने की बात कह रही है। इससे पहले भी आपको याद होगा कि बेगूसराय में अपने उम्मीदवार उतारे थे। बांका और मधुबनी की सीट पर भी उनकी नज़र है। बांका जदयू के पास है और मधुबनी आपको पता है कि इस सीट पर और बेगूसराय की सीट पर भारतीय जनता पार्टी के साथ कड़ी टक्कर होगी। मधुबनी में भी कहीं ना कहीं टक्कर देने के लिए तैयारी शुरू कर चुके हैं। इसके अलावा भी और कई सीट हैं जो वाम दलों को चाहिए। जनता दल यूनाइटेड पहले ही 16 सीटों का ऐलान कर चुकी है। हालांकि सीट शेयरिंग को लेकर के महागठबंधन ने जो फार्मूला बनाया है उसके तहत आरजेडी जेडीयू सत्रह सत्रह सीटें, कांग्रेस को चार, सीपीआईएमएल को दो सीटें देने का की बात कही जा रही है, लेकिन ये अब ये फाइनल नहीं है। इस बीच में अशोक चौधरी के बयान, भीष्म सहनी ने भी दावा ठोक दिया है, विजय चौधरी बयान दे रहे हैं, मदन सहनी का बयान आ गया है, विजेंद्र यादव का बयान आया है, केसी त्यागी ने तो ठोक करके कह दिया है कि वो एक इंच भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। तो ऐसी स्थिति में जो फार्मूला बताया जा रहा है वो फार्मूला कहीं से भी फिट नहीं बैठता है। इसके अलावा आपको बता दें कि सत्रह सत्रह की जगह पर अगर सोलह सोलह भी सीटें की जाती है तो इसके बाद भी वो कोरम पूरा नहीं होता है। इसमें से किसी न किसी एक दल को बाहर होना पड़ेगा और बाहर होने वालों में सबसे पहला नंबर नीतीश कुमार का जोड़ा जा रहा है। जनता दल यूनाइटेड जहां एक और Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए राष्ट्रीय संयोजक के पद के लिए लगातार प्रयास कर रहा था, वो भी अब बैकफुट पर आ गया है और किसी भी सूरत में अब संयोजक नहीं बल्कि प्रधानमंत्री की उम्मीदवारी को लेकर के अब दावेदारी हो रही है। आपको बता दें कि Bihar में सबसे ज़्यादा जो टसन है वो आईएनडीआईए गठबंधन के भीतर चल रहा है। हालांकि एनडीए गठबंधन में भी कम नहीं है, लेकिन वाम दलों के इस तरह के डिमांड से कहीं ना कहीं मामला पूरी तरह से फंस गया है। 16 मौजूदा लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए जहां एक तरफ जनता दल यूनाइटेड ने ऐलान कर दिया है। वहीं आपको बता दें, जेडीयू के पास 16 सांसद अभी मौजूद हैं 2019 के चुनाव के रिजल्ट के बाद। सूत्रों के की माने तो जनता दल यूनाइटेड ने कांग्रेस की एकमात्र सीट किशनगंज पर भी अपना दावा किया है, क्योंकि वहां भी 2019 में दूसरे स्थान पर जनता दल यूनाइटेड ही रही थी। अब इन सारी बातों को लेकर के कुल 40 में से 17 सीटें तो नीतीश कुमार को चाहिए। हमने आपको पहले ही बताया था कि नीतीश कुमार ने अपनी 17 सीटों का लिस्ट आईएनडीआईए गठबंधन के घटक दलों को और जो करता धरता है उनको दे दिया है। अब इसके बाद 23 सीटें बचती है Bihar में, इसमें से जिसे जो फैसला करना है वो कर ले। इस बात को लेकर के हम पिछले कई दिनों से या कहा जाए कई सप्ताह से इस बात की चर्चा कर रहे हैं। अब मामला आकर के फंस गया है और इस फंसे हुए मामले में सबसे बड़ा रोल वाम दलों ने निभाया है। अब इस रोल में कितनी सच्चाई है और इस रोल के बाद क्या होने वाला है ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन वाम दलों से नीतीश कुमार की दोस्ती भी बहुत कुछ कहानी कह रही है। आपने देखा हो किस तरह से सीपीआई के जो कार्यक्रम थे पटना में, उस कार्यक्रम में भी शामिल हुए थे और नीतीश कुमार ने पश्चिम बंगाल में भी ज्योति बासु के पुण्यतिथि पर भी जाने का फैसला ले लिया है। अब ऐसी स्थिति में एक बात तो साफ नज़र आती है कि आईएनडीआईए गठबंधन में सीट शेयरिंग का समझौता एक तरह से समझिए तो उखड़ गया है और ऐसी स्थिति में अगर किसी को बाहर होने की ज़रूरत महसूस होगी तो नीतीश कुमार स्वेच्छा से बाहर हो जाएंगे, क्योंकि उनके पास ऑप्शन बहुत सारे खुलते नजर आ रहे हैं। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।